Good morning all of you, उन्में करते हैं, आप लोग सभी बहुत अच्छे होंगे, Math Guru Learning Center में आप सभी का स्वालत है आज की इस वीडियो में हम लोग बात करें, प्लाश कें का Maths, Chapter 8, Exercise 8.1, Question No.9 का जैसे कि सवाल No.9 में बताया जा रहा है कि त्रिभूज ABC में जिसका कोन भी समकोन है यहां पर बात को समझता है जिसका कोन भी समकोन है, यानि हम दोग एक चित्र बनाएंगे जिसमें B जो होगे वो एक समकोन ही प्रिभूज होगे बाती आप A और C को किसी भी जगा पर लग सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है चलिए मैं यहां पर A रखता हूं और यहां पर मैं C रखता हूं अब बताया जा रहा है कि यदि 10 A बराबर एक बटे रूट टीन है यहां, 10 A का मान दे दिया है, एक बटे रूट टीन यहनि 10A का मान एक बटे रूट तीन है तो निम्न दिखित मान वो गयाद करना है साइड एक कौसी तो 10A जो है वो आपको A से देखना होगा तो 10 का फार्मुला होते हैं लब बटे आधार एक बटा रूट तीन यहनि 10 हो गया एक और आठार हो गया रूट तीन तो यह AC कितने होगे यह आपको पहले निकालना होगा जो कि Python-Gurus मेथड से निकलेंगे यह आप लोग को पता है Python-Gurus मेथड क्या होते हैं तो AC को निकालने के लिए हम दो लिखेंगे simple सा AC square equal to AB का square plus BC का square तो AB कितना है? रूट तीन है ABC हो गया 1 तो रूट तीन का square 3 हो जाएगा 1 का square 1 रूट 1 हो जाएगा 4 तो AC हो जाएगे 4 का root अंडर root में आ जाएगे यारि चार का बड़कमुल निकालना है स्क्वार हटता है तो अंडर रूट हो जाता है तो AC इक्वेल टू चारगा बर्गबूर हो जाएंगे दो तो इस तरह से हम लोग AC का जो मांग है वो हम लोग लिखा लिए अग हम लोग को करना है वो है साइड कॉस कॉस साइड लेकिन यहां पर थोड़ा सा चेंजिंग करती है कि साइड एक चलिए एक जला में हम उसारे का पहले मांग को लिखा लेते हैं साइड एक कितने हुए तो ए से देखना है तो टैने फ़र्ण लिख लेते हैं लंबटे कर्ण होते हैं तो लंबटे कर्ण यानि लंब कौन हुआ A के नजर से लिख रहा है तो A के सम्मुख जो है वो हूँ या लंब यान B C लंब हो गए और कर्ण हो गए A C तो B C by A C तो B C का वैलू कितना है 1 है और A C का वैलू हो गया 2 तो 1 by 2 अब हम लोग निकालेंगे कॉस A तो कॉस A का पर्मुला आधार बटें कर्ण तो आधार कौन हो गया A से देखेंगे तो आधार हो गया A B और कर्ण हो गए A C तो A B हो गए आपका रूट 3 और A C हो गए 2 तो इस तरह से आपको निकालना है देखें साइड है कॉस A निकल रहा अब हम निकालना है साइड C और पॉस C तो साइड C के लिए फोर्मुला तो वही रहेगा लब गटें कर्ण सिर्फ जगा चेंज हो जाएगा जैसे कि C से आप लब को देखना है जैसे हम A से देख रहे थे वही हमको देखना है C से तो चलिए C के नजर से सम्मुक भुजा कौन हो गए A B हो गए इसके नजर से तो यह हो गया लब यानि A B आपको इस तरह से देखना है और कर्ण हो गए AC कर्ण में कोई चेंजिक नहीं होंगे कर्ण जो है वही रहेगा तो A B का मान हो गया आपका रूर्टिर और AC का मान हो गया 2 अब उन्हों कोई C का निकालेंगे कोई C का मान हो गया आधार बटे कर्ण तो आधार हो गया पर C के नजर से आपको देखना है यह आधार हो गया तो यह लवब है तो यह आधार है यानि BC बटे AC तो BC कितने है, BC हो गए आपका 1 और AC जो है वो हो गए तो बस इस तरह से आपको पहले ही मान को पहले निकाल लेना है अब इसके बाद हम लोग समस्क्रा का खल करेंगे तो सबसे पहले इसको लोग मिटा लेते हैं और आप चाहिए इसको note down कर सकते हैं तो चलिए मैं इस चित्र को और इसको लिकाल लेता हूँ, note मिटा लेता हूँ अब जो सवाग है पहला वारा side A और cos C दोनों के बीच में कुछ नहीं मतब गुना है तो side A का मान कितना हुआ? 1 by 2 तो चलिए मैं यहापर 1 by 2 लिख देता हूँ cos C, cos C का मान क्या है? यहाँ cos C है देखिए 1 by 2 है, तो चलिए मैं यहाँ पर 1 by 2 लिख देता हूँ plus cos A, cos A का मान क्या है? root 3 by 2 तो चलिए मैं यहाँ root 3 by 2 लिख देता हूँ sin C, sin C यहाँ है, sin C का मान root 3 by 2 तो चलिए मैं यहाँ root 3 by 2 लिख देता हूँ देखिए कितना आसान हो गया, अब 1 को बार पढ़ेंगे तो 1 ही होता है, 2 को 2 बार पढ़ेंगे, 2 to jump 4, root 3 को root 3 बार पढ़ेंगे, 3 हो जाएंगे, 2 to jump 4, just इसको addition कर दिजी, 4 और 4 का addition 40 होगा, 1 plus 3, यानि 4 by 4, 4 पोर कड़ गया, यानि answer 1, इस तरह से बहुत ही आसान परिके से ह तो इसका हल कर सकते हैं, अब जैसे कि second number सवाल है, तो चलिए second number सवाल को भी बना लेते हैं, cos A into cos C minus sin A into sin C, तो चलिए QO से कमान कितना है देह लेते है साइन E देह लेते है यहां है इसका मान भी 1 by 2 है तो चलिए लेक देह नहीं और साइन C यहां है root 3 by 2 तो root 3 by 2 को 1 by 2 घंभेंगे तो कितना होगा root 3 by 1 जा root 3 2 तू जा 4 और 1 को रूट 3 बार पढ़ेंगे तो रूट 3 और यहां भी तूटूजा 4 आप देखिए रूट 3 बाई 4 रूट 3 बाई 4 गे आप डटाएंगे तो एंसर कितना होने वाला है 0 तो पहला का एंसर 1 और सेकेंड का एंसर 0 अगर इसमें कोई भी दिकत है आप मुझे कॉमेंट में जरूर लिख सकते हैं मैं कोसिस करूँगा जल्द से जल्द इसका रिप्लाई आप तक पहुंचाने का चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब अबस्तर कर लिजिए और वीडियो अच्छे लगा है तो लाइट शेयर और कॉमेंट अबश्री कीजिए तो आज के लिए मेरा वीडियो इतना ही है जैए